तो गाईज आज की इस वीडियो में मैं ट्राइ करने वाला हूँ एक वर्ल्ड रेकर्ड बनाने की क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं बनाने वाला हूँ वर्ल्ड की बिगस पाइरेट शिप जो कि शायद किसी माइनक्राफ्स प्लेयर ने आज से पहले अपने hardcore world में बनाई होगी और guys जब मैं बोल रहा हूँ कि ये pirate ship world की biggest pirate ship होने वाले है तो इस बात को मानो यार क्योंकि guys इस ship को बनाने के लिए मुझे चाहिए होगे 35,000 से भी जादा materials जिसमें से 80% से भी जादा item हमें oak plank चाहिए होगा can you believe it guys मतलब हमें इतनी सारी oak logs लगने वाली है इस build को बनाने के लिए जिसे हम oak planks बनाएंगे और oak planks के साथ साथ हमें oak के काफे सारी चीज़े बनानी पड़ेंगी जैसे की oak stairs, oak trap doors और भी काफे सारी चीज़े जैसे की oak slabs और guys इतनी सारे oak की समान बनाने के लिए करने के लिए महनत करने के तो जरूरत बिलकुल भी नहीं पड़ने वाली है बस हमें करना पड़ेगा एक से दो घंटा AF के अपने wood farm पर जो कि हमने यहाँ पर बनाया तो last episode में और guys तुम जैसे की देखी सकते हो यह दिखने में काफी ज़्यादा बड़िया लग रहा है और अकर तुम लोगों ने पिछले episode नहीं देखा तो प्लीज यार इस वीडियो के बाद जा करके देख लेना मगर क्यों क्योंकि guys last episode काफी ज़्यादा तगड़ा था इस पाइनली मुझे यहां पर एक करते वे दो घंटे से जादा का टाइम हो चुका है अब दो घंटे के बाद देखते हैं कि इस वूड फाम ने हमें कितनी जादा वूड प्रोड्यूस करके दिये हैं तो यहां पर हमारे पास ओक लॉक्स कलेक्ट होने वाले हैं तो चलो फटवर से देखते हैं यहां पर कितना जादा ओग्लोग कलेट हो चुका है झाहर इस और में यहां पर एक घंटे भी करता ना तो यार में पास ओक box collect हो जाते हैं, मतलब यार मैंने तो घंटे अपने वेस्ट करती हैं एफ्र करने पे चलो बैट अब कोई बात निया आप फटबवट से क्या करते हैं ना आपने सारे के सारे ओकष से जितने मुझे क्राफ्ट करने मैं फड़ाफट से क्राफ्ट करने के बाद अमने तुम लोगों से मिलता हूँ सो गाइस फाइनेली मेरे पास यहां पर मोर देन 90% आइटम कलेक्ट हो चुका है जो कि इस बिल को बनाने के मुझे चाहिए हुआ क्योंकि यहां पर मुझे ओक प्लैंक्स और ओक की चीज़े जादा तर चाहिए थी अब जो नेक्स आइटम मुझे कलेक्ट करना है वो है वाफ दे वाइट ब्लॉग मतलब यार कुछ ऐसा ही नाम है इसका अजीब सा नाम है बात मैं इसको नीला पत्ता कहने वाला हूँ क्योंकि यार यह नेदर में मिलता और नेले कलर करता है यहा इसको मैं नीला पत्ता ही कहने वाला हूँ अब से और अभी हमें इस नीले पत्ते को कलेक्ट करने क 맞아 का इअब शल्टे अर्या नेधा आफड़ के यह जाना बढ़ ने रज़ को बनाने के लिए बनाने के लिए अब मुझे इस बिल को बनानी के लिए किली नेक्स आइटम जो लगने वाला है वो है काफी सारी वूल जो कि मैं यहाँ से collect करने वाला हूँ काफी सारी animals collect हो चुके हैं स से जा चलो फटर फट से यह काम भी complete कर लेते हों यह काम करने बाद मैं तुम लोगों से मिलता हूं तो इस बिल्ड को बनाने के लिए मुझे जितनी भी बूल लगने वाली थी वो सारी की सारी कलेक्ट हो चुकिया अब बस एक लास आइटम हमारा कलेक्ट होना बागी रह गया है जो किये जंगल प्लैंक्स और जंगल प्लैंक्स को कलेक्ट करने के लिए मुझे चाहिए यह वी जंगल वूट तो चलो फटरवर्ट से चलते हैं जंगल बायों में और वहाँ पर जाने के बाद जंगल वूट को कलेक्ट कर लेते हैं और उससे बनाते हैं जंगल प्लैंक्स को So guys, finally, यहाँ पर मैंने जंगल प्रांक्स को भी क्राफ्स कर लिया और यहाँ पर मुझे जितना भी टम, इस शिप को बनाने के लिए लगने वाला था, वो सार अगा सार आइटम collect हो चुकी है, मतल़ 35,000 आईटम मुझे लगने वाला था, यह बनाने के लिए और 35,000 आइटम कलेक्ट हो चुका है यार अब यार दिखो आप मैं फटफट से चलता हूँ उस लोकेशन पर जहां पर मैं इस शिप को बनाने वाला हूँ यार सच में बहुत जादा बढ़िया लगेगी तुम लोग बस बेट करो एंड रिजर काफी जादा बढ़िया वने वाले तो फटफट से यहां पर सारा का सारा माटीरियर रख लेते हैं और अपने शिप को बनाना शुरू करते हैं और यहां पर मुझे पहले अंडर वाटर वाला पार्ट बनाना पड़ेगा तो यह चलो ओ, फटेवर से चुरू करते हैं, अंडर वाटर वाला पार्ट बनाना तो भाई यह देखो यार, यहां पर हमारा अंडर वाटर वाला पार्ट बनकर रेडी हो चुकَ है बट जैसे कि तुम सबी लोग वेखी सकते हैं, यहाँ पर कितना जाधा पानी collect हो चुका है, अब यह सारा का सारा पानी मुझे drain करना पड़ेगा, और drain करने के लिए मैं sand का use करने वाला हूँ, क्योंकि यार मेरे पास sponge विल्कुल भी नहीं है, और अगर तुम लोग Minecraft खेलते ह तुम लोगों को पता ही हो कि sponge को क्राफ नहीं कर सकते हैं, यहाँ बहुत जादा सरदर्दी का काम होने वाला है, चलो फटा फट से सारा का सारा पानी को drain कर लेते हैं तुम लोगों के लिए कितनी बी दिक्कत ले सकते हैं यार मैं मतलब तुम लोग अपने इतने बड़िया सब्सक्राइब और सारी वीडियो देखते हो तो तुम ले कुछ भी करेगा तुमारे वाले कुछ भी तुम्हारा वाले को पता हैं कुछ भी तो देखो यार अब हमारा नीचे वाला फ्लोर पो बनकर रेडी हो चुक है मतलब अंडर वाटर वाला तो अब फटा-फट से उपर का फ्लोर बनाना स्टार्ट करते हैं और उपर का फ्लोर बनाने के बाद में तुम लोगों से मिलता हूं सो या इंजॉय देखो तो ये देखो यार यहां पर फाइनली मैंने अपना उपर वाला फ्लोर भी कम्प्लीट कर दिया जैसे कि तुम सब भी लोग देखी सकतो है एक मिनिट मैं तुम लोगों को उलकर के दिखाता हूं क्योंकि तुम लोगों का ऐसे नहीं दिखे गए क्योंकि यार यह वर्ल की बिगेस्ट शिप है मतलब यार काफी जादा बड़ी है यह शिप और जैसे कि तुम सब भी लोग देखी सकते हैं कितनी जादा बड़ी है यार सो अभी ना यार देखो मेरे दिमाग में एक आइडिया है और वो आइडिया क्या है ना मैं इस शिप को ऐसी खाली तो नहीं छोड़ सकता हम क्योंकि यार यह दखो वर्ल की बिगेस्ट शिप और यह ऐसी खाली पड़ी रहेगी तो इसमें बिल्कुल भी बड़िया नहीं सो मैं क्या करने वाला हूँ ना मैं इस शिप के नीचे वाले फ्लोर में एक ट्रेडिंग हॉल को बनाने वाला हूँ जहाँ पर मैं अपने विलेज से विलेजर्स को लाने वाला हूँ वहाँ पर मैंने पहले से थोड़े बहुत विलेजर्स को लाने वाला हूँ वहाँ पर म उन लोगों को वहाँ पर एक छोट असा ट्रेडिंग हॉल बना देते हैं, सो यहाँ पर मैंने चारो विलेजर को तो कैप्चर कर दिया है, और फटवर्ट से मैं इनमें से एक विलेजर को लेकर के चलता हूँ अपने शिप पर, और यहाँ पर आ चुका है अपना थर्ड विलेजर, और यहाँ फाइनली हमारा फूर्थ विलेजर भी यहाँ पर आ चुका है, सो गाइस फाइनली यहाँ पर मैं चारो के चारो विलेजर को लेकर तो आ चुका हूँ, सो या चलो फटफट से इस काम को भी कम्प्लीट कर लेते हैं करो ना भई क्यों नहीं कर रहे हैं सो कैस्ट फाइनली मैंने यहाँ पर रेल ट्रैक्स भी बिच्छा दी हैं आप देखो यार मैं कितनी असानी से इन विलेजर्स को लेकर के जाने वाला हूँ मतलब एक जादू की तरह लेकर के जाने वाला तुम लोग देखो यार आप देखो मैं हलके असानी से दोनों विलेजर्स जाने लग गए हैं और अब फटफट से चलते हैं हम भी चलते हैं फटफट से इन लोगों को अंदर बठाने हैं को अब यार मतलब यार मैं टकराकी हो जाता हूं यार अब फटफट से चलते हैं अंदर क्योंकि यार यह लोग भी अंदर पहुच चुके हैं अब देखो यार माइन कार्ट लगाने के बाद मैं क्या करने वाला हूँ ना मैं एक विलेजर की बोट में बैठने वाला हूँ और बोट को लगाने वाला हूँ ऐसे ग्रास के साइड में और यार देखो अब मैंने इसको एक्दम सेट कर दिया seven बोट को और ये देखो कितनी असानी से मतलब ये जाने लग गया है और यार ये टरिक काफी ज़ादा काम का में आती है इन विलेजर को ले कर जाने के लिए कितने असानी से यार एक और विलेजर को हमने भेज दिया है अब हमारा एक ही विलेजर बच्ता है तो चलो फट फर से इसको भी करके चलता है अब का ये ओर भी यासनी से बैडährt से बैट गया है और we वाइनली हमने चारो विलेजर्स को पहुचा दिया है अपनी पाइरेट शिप के अंदर यार मुझे लगा था ये काम बहुत ज्यादा मुश्किल होने वाला है बट यार देखो तुम्हारा भाई प्रो है ना इसलिए मैंने असानी से ठ्रिक ढून ली मतलब कैसे इसको लेकर क अब फटर वर्ट से मैं सारे की सारे विलेजर्स को फ्री कर देता हूँ यार क्योंकि यार ये लोग अपने शिप में घूमते रहेंगे तो काफी जादा सही लगेंगे ये लोग घूमते वे तो या सारे विलेजर्स को फ्री कर देता हूँ एक आखरी विलेजर्स बचा इस सिल्क टच और दूसर लाइबरेडियन हमें दे रहा है अंग ब्रेकिंग 3 बट यार इसने ट्रेड काफी जादा महेंगी कर रखी है पता नी क्यों यार मैं तो इसको इतने जादा समाल करके ला रख रहा हूं और यार जैसे कि तुम सबी लोग देखी सकते हो इसने भी रेल्वे ट्रेक्स को भी जायर और थाटलियों कर सकते हैं अपने शिप को बना ना कंटीन्यों करते हैं अ Τैंसे यार मेरी गल्फिन का 토ra का मैसेज आ drink क्या रही हो मैं एक निट पढ़ देता हूँ यार तुम पूरे दिन माइनक्राफ्ट खेलते रहते हो इसलिए मैं तुम से ब्रेक अप करना चाहती हूँ तो गाइज एक निट रुको मैं इसको रिप्लाइ कर देता हूँ पहली फुरसत में निकल तो यार चलो गाइज अपनी एक गल्फेंड को इग्नोर करते हूँ आगे बढ़ते हैं वीडियो में और अब मैं करने वाला हूँ इस वीडियो को लास्ट टाइम लेट सोया इंजॉई लास्ट टाइम लेट सोया इंजॉई और गाइस फाइनली इसी के साथ हमने बना दिये वर्ल्ड की बिगेस्ट पारेट शिप कैन यू बिलीव इड गाइस और यह देखो भाई सहाब मेरे पीछे यह हमारी पारेट शिप कितनी जादा बड़ी है यार यह मतलब इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए मुझे पांच दिन से जादा की मेहनत लगी है यार मतलब तुम लोग सोच सकते हो कितनी जादा मेहनत लगी है इस प्रोजेक्ट को बनाने में और यह देखो भाई सहाब कितनी जादा बड़ी है यार यह हमारी पारेट शिप तो चलो गाइस आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते है कि हम क्या डिफरेंट कर सकते हैं नेधर राइट आर्मर बनाने के साथ साथ और यह देखो भाई साथ कितनी जादा बड़ी है यार अपारेट शिप तो चलो गाइस आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड मैं मिलूंगा तुमसे ऐसी किसी और नई वीडियो में